केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के निर्देश पर देश सहित प्रदेश में भी सभी सरकारी और निजी अस्पतालों में कोविड प्रबंधन की तैयारियों की समीक्षा के लिए मॉकड्रिल आज भी जारी रहेगी। दो दिन की मॉकड्रिल कल शुरू हुई थी। इसका उद्देश्य कोविड के बढ़ते मामलों को देखते हुए अस्पतालों में बुनियादी तैयारियाँ सुनिश्चित करना है। मॉकड्रिल के दौरान अस्पतालों में दवाओं, आईसीयू बिस्तरों और चिकित्सा कार्यों में उपयोग होने वाली ऑक्सीजन सहित सभी उपलब्ध संसाधनों की व्यवस्था का जायजा लिया जा रहा है। कोविड के मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को बुजुर्गों और बीमारियों के जोखिम वाले सभी पात्र लोगों की टीकाकरण में तेजी लाने के लिए भी कहा गया है। इधर प्रदेश में भी दो सौ पचासी स्वास्थ्य संस्थानों में कल मॉकड्रिल के माध्यम से कोविड प्रबंधन का जायजा लिया गया। इस बीच प्रदेश में कोरोना मामलों में लगातार वृद्धि जारी है। पिछले 24 घंटों के दौरान कोरोना संक्रमण के 422 नए मामले सामने आए हैं, जबकि 424 लोग संक्रमण से स्वस्थ हुए हैं। कांगड़ा जिले में सबसे अधिक 126 नए मामलों की पुष्टि हुई है। इसी तरह मंडी जिले में पचासी, हमीरपुर में इकहत्तर, जबकि बिलासपुर जिले में 30 नए मामले दर्ज हुए हैं। राज्य में अब सक्रिय मामलों की संख्या बढ़कर एक हजार सात सौ बासठ हो गई है। कांगड़ा जिले में तीन सौ बानवे, मंडी जिले में 315, जबकि हमीरपुर जिले में 314 सक्रिय मामले हैं। प्रदेश में संक्रमण से अब तक 4,204 लोगों की मृत्यु हुई है।